अपमान, बेज़दी, क्या कभी हुई आपकी? कभी न कभी तो हुई होगी, कभी न कभी तो किसी ने कहा ही होगा, एई अलग हट यहां से, कोने बे तू? उकाद क्या है तेरी? हिम्मत केसी हुई तेरी इस तरह से बात करने की? शकल देखी है कभी अपनी? बढ़ाया है हम पर बोलने हैं, और जब इस तरह से बेज़दी होती है, तो उस वक्त आपका रियेक्शन क्या होता है? जब भी कोई आपको आपकी उकाद याद दिलाता है, उस वक्त आपके अंदर ये अंदर क्या चल रहा होता है? उस वक्त आप कैसे रियेक्ट करते हो? अंदर ये अंदर क् पूटकर आसमान की उचायों पर पहुचाए ना, हर किसी का कभी न कभी तो मजाग जरूर बनाए, कभी न कभी तो बेज़ती जरूर हुए और कई बार हुई है, बात एसन गुनिसोन इंडियान वे की, जब रतन टाटा ने अपनी पहली पेसेंजर कार टाटा इंडिका रहे थे, और उसके बाद रतन टाटा को अमेरिका गुलाए गया, और फोर्ड के ओफिसर के साथ में रतन टाटा की एक बेटक होई, और उन्हें वहाँ पर कहा गया कि जब आपको इसके बारें पता ही नहीं है, तो आपने पेसेंजर विकल में कदम ही क्यों रखा, और यही पूरा फोकस अपने कार बिजनस में लगा दिया, और कहते हैं समय पहिये के समान गुमता है, और इसी तरह से समय पहिये के समान घुमा, और रतन टाटा की मेहनत ने टाटा मोटर्स को सफलता की उचाईयों पर पहुचा दिया, एक तरफ टाटा गूर्प की टाटा मोटर्स पिलियन डॉलर में खरीद लिया, टाटा मोटर्स की फोर्ड के साथ ये टीर उनके लिए जीवन दाई निसाबीत हुए, और उस वक्त फोर्ड के जो करण चेयर्मेन थे, उन्होंने रतन टाटो को धन्नीवाद देते हुए कहा, कि आप जेयलार को खरीद कर हम पर एक बहुत बड़ा इंसान कर रहे हैं, और यही होती है, एक महार इंसान की पेचान, अच्छा तो हर कोई बन सकता है, महान बहुत कम बन पाते हैं, और यह तो कुछ भी नहीं, इससे भी बुरा अपमान वाता डॉक्टर भी, इम्राव अम्बेड करका नीची जातके थे, तो लोग इनकी परचाई भी अपने उपर नहीं पढ़ने देते थे, एक बार कोई का पानी पी लिया, कोई को टच कर दिया, देख छोटे से बच्चों को बहुत मार बड़ी, सिर्फ इसलिए, क्योंकि उसने कोई को छू लिया, उसका पानी पी लिया, स्कूल में उन्हें क्लास उनके अंदर नहीं जाने दिया, कहा बाहर बेट कर पढ़ाई करो, कहा गया कि संस्कृत ब्रहमणों के लिए होती है, तुम्हारे लिये नहीं, इतना अपमान हुआ, बहुत धर्द होता इंदर से, उन्हें ठान लिया, कि तुमने मुझे अपने गाउं की स्कूल में नहीं पढ़ने दिया, वे दुनिया की सबसे बैस यूनिवर्सिटी में पढ़ कर आऊंगा, और कॉलंबिया यूनिवर्सिटी से उन्होंने एमे किया, और उसके बाद लंदन स्कूल ओफ एकोनोमिक से MSC की, और उसके बाद में लोकी पढ़ाई की और फिर PhD की, और फिर जब वापस आय तो उन्हें मिलेटर सेकेर्टरी की नोकरी मिली, जो स्वत मोती अच्छी नोकरी थी, लेकिन उसके बाउच्यूत में उनका अपमान हुआ, और वो अपमान उनके दिल पर लगा, उन्हें तब भी कुए का पानी पीने का अधिकार नहीं था, वहाँ का चपड़ाची तक उन्हें फाइल फेक कर देता था, मेरे खाद अपमान ज़रूरी है, बेस्ति से ही बदलावाता है, अंगर्जों ने एक बार गांधी जो को ट्रेन से धक्के मार का बहार निकाल दिया था, बहुत बेस्ति हुई थी, उनसे कहा गया था कि तुम काले इंडियन्स डिजरू नहीं करते हमारे ट्रेन में बेटना, और उन्होंने भी ठान लिया कि तुमने मुझे ट्रेन से बाहर निकाला है, मैं तुम्हें अपने देश से बाहर निकाल दूगा, वो एक चिंगार इतनी बड़ी क्रांगती में बदल जाएगी, किसीने सपने में भी नहीं सोचा होगा, अमिताब बच्चन को भी रेडियो जोप से उनकी भारी आवाज और उनकी लंबी हाइड की वेशे निकाल दिया गया था, और वहीं उची हाइड और उनकी भारी आवाज आज उनकी पहचान है, अपनी कमजोर्य को अपनी ताकत बनाओ, अपनी अपमान का बदला, अपनी सफलता से लो, जब कोई अपमान करते हैं न, तो अपनी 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 बदला नहीं लेपाओगे, और नहीं वो हिस्सत असिल कर पाओगे, जो तुम पाना चाहते हो, अपने अंदर बार बार ये बाद बोलते रहो कि कहा था न, तुमने की शकल देखी अपनी, एक दिन ऐसा लाओगा कि तुम शकल देखने को तरसोगे, कहा था ना तुमने की चलहट यहां से कोने बे तू एक दिन ऐसा भी लाओंगा कि कोई बेटा नहीं रहेगा जब मैं खड़ा रहूँगा कहा था ना तुमने की ओकात क्या है तेरी मेरी ओकात में नहीं मेरा वक्त बताएगा क्योंकि जब समय का पईया घुमता है ना तो इसमें अच्छे अच्छे घुम जाते हैं और बार बार अपने अंदर ये बात धोराते रहें कि धुकराया है जिनोंने मुझे मेरा समय देखकर वादा है मेरा एक दिन ऐसा भी समय लाओंगा कि मिलना पड़ेगा उन लोगों को मुझे से मेरा समय लेकर और मेरे इस वीडियो में जो आपको एक्सांपल बताए है रतन टाटा डॉक्टर भीम राव अंबेटकर महत्मा गांदिया मिताप बच्चन और ना जाने से कितने लोग है जो हमें बताते हैं कि जिन्दगी वो नहीं है जो हमें मिलती है बलकि जिन्दगी तो वो है जो हम बनाते हैं और किस तरह बेज़द्धी का जवाब दिया जाता है बिना कुछ बोले दिपक दिया चैनल पर हमें इसे ही पावरफुल मोटिवेशनल वीडियोस लाते रहेंगे आप लाइक और शेयर करके हमारा होंसला बढ़ा है और नए वीडियोस को मिसना करने के लिए सब्सक्काइब करके बेल आइकन को प्रेस करें अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए जाई ही जाई भारत